तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा रीजनिंग के टॉफ फाइफ कोसन दोस्तो जो सभी परिशाओं में पूसे जाते हैं दोस्तो आप कोई सा भी गॉवर्मेंट इक्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रशन हमेशा देखने को मिलेंगे दोस्तो रीजनिंग म मैं आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा जिसके सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रशनों को बीना पेन उठाय सॉल्फ करेंगे मात्र कुछी सेकेंड में तो आईए दोस्तों देखते हैं रीजनिंग के टॉफ फाइफ कोसन देखिएगा दोस्तों पहला कोसन है मोस यह कोसन कह रहा है एक चीट तीन मीटर चलती है और थिर चार मीटर उचे एक BRIC पर चड़ती है वहाँ अपने मूं अस्थान से वहाँ कितनी दूरी पर है इस पे दोस्तो दो type के question बनते है ठीक है पहला type का और दूसरा type का ठीक है तो पहला type का कौन सा बनता है ये वाला जो question ने इसको मैं solve करने कोशिस कर रहा हूँ और आप दोस्तो क्या करिएगा समझने की कोशिस करिएगा ठीक है देखिए कह रहा है एक cheaty 3 meter चलती है क्या होते है दोस्तो एक चीटी तीन मीटर चलती है यानि माल लेंगे दोस्तो चीटी इस पॉइंट से चल लेए कितना मीटर चली है दोस्तो तीन मीटर चली है और फिर चार मीटर उचे बिरिच पर चड़ती है ये बिरिच माल लेंगे दोस्तो तो 4 मीटर का है, कितने मीटर का है? 4 मीटर उचे बिरिज पर चड़ जाती है और प्रेशन अब क्या पूछ रहा है? प्रेशन देखिए, पूछ रहा है अपने मूल अस्थान से वह कितनी दूरी पर है मूल अस्थान यानि कि ये वाला है यहां पे जहां से चलना इस्टार्ट किए और यहां पे पूच रही हो वाग कितनी दूरी पहें तो यह दूरी कहने का मतलब ज्यादा तरह mamis student क्या करते हैं जोड देते हैं 3 मीटर चली इधर 4 मीटर चली इधर 4-3 क्या हो गया दोस्तो 6 और 7 मीटर आंसर देखते हैं तुरंट टिक कर देते हैं और आंसर गलत हो जाते हैं यह इसा प्रस्ण यह नहीं पूछ रहा है प्रस्ण आगर जो पूछता है वह कुल कितनी दूरी चली तब तो इसका आंसर हो जाता 7 मीटर पहला टाइप का यह प्रस्ण बनता है वह कुल कित सी चलिक नहीं है यह चीज़ पूसता है तो दोस्तो जब यह पेंड पर चड़िए तो सब्रें निश्म का स्कॉर्ड निकाला जाता है अंडर में लंग का स्कार क्या होगा 16 आधार 17 मीटर चलेग समझने कोसिस किजिए और यह दूरिप ऐसेगी पांच मीटर की इस option में दिया है? option नमबर पहले में दिया है तो आपका option नमबर पहले क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तो आप expression को अच्छे से समझ गयोंगे एक बार और समझाने को सिस करों समझ येगा इसके लिए पेर उढ़ाने की भी जोरत नहीं होती है कैसे solve के जता है? तीन मीटर चली है फिर चार मीटर उचे ब्रिच पर चल गई है और ये दूरी पूझ रहे है तीन ये चार तो क्या करेंगो दोस्तो चार का स्कॉर क्या होता है? चली है? 16 तीन का स्कॉर क्या होता है दूस्तो? 9 16,9 क्या होगा दूस्तो? 25 इसको अंडरूट में रख लेंगे ठीक है? अंडरूट 25 का वैलू क्या होता है दूस्तो? 5 ठीक है? तो ये कान ऐसे आ जागा यह 5 यानि कि यह दूरी जो होगी दोस्तों यहाँ से यहाँ तक कि यह 5 मीटर होगी यानि कि चीटी दोस्तों मूल अस्तान से वो कितनी दूरी पह है तो 5 मीटर की दूरी पह है और 5 मीटर option number A में दिया तो आपका option number A दोस्तों क्या हो जागा सही हो जागा और इस टैब के दोस्तों हमेशा प्रशन पूछे जाते हैं तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तों इस प्रशन को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गयोंगे अगला question देखिएगा दूसरा question है दूसरा question आपका series से है यह भी important question है यह भी पूछा गया question है देखिए प्रस्ण है नीचे दी गई स्रिंखला में प्रस्ण चिन के अस्थान पर कौन सी संख्या आएगी प्रस्ण चिन है कहां देखिए प्रस्ण चिन यहां स्रिंखला में दिया गया है और यहीं पर पूछ रहा है कि कौन सी संख्या तो दोस्तों humility witnessed कभी भी आपकी पेपर में प्रस्राइब तो हैं तो आप क्या करेंगे सिरीज को कएसे आगे तौस्व यह सीरीज कैसे चल लेगा तीन है दोस्तों तीन के बाद पांच, पांच के बाद 6, 6 के बाद 12 हुआ, फिर 12, उसके बाद प्रस्ण वाचक्चिन 24-26, यानि कहने का मतलब है, अगर जो आप डिफरेंस देखें दोस्तों, यानि अंतर देखें, तो 3 के बाद 5 हुआ 2, फिर 5 के बाद 6, 1, 6 के बाद 12 हुआ 6, 12 के बाद 12 है, यानि कि 0, फिर उसके बाद प्रस्ण वाचक्चिन, उसके बाद से दोस्तों 24-26 है, यानि कि 2 इदार, ठीक है, यानि यहाँ पर आपको कुछ नजर नहीं आ रहा हुगा, इस टाइप से, कि यह सीरीज कैसे आगे बढ़ रही है, या घट रही है, कुछ भी इस यहाँ पर आपको समझ म करते हैं, कहने का मतलब है, तीन के बाद दोस्तों हम 5 छोड़ देंगे, 6, ठीक है, 6 के बाद दोस्तों 12 छोड़ देंगे, यह वाला, यह वाला 12 लेंगे, फिर 12 के बाद दोस्तों यह प्रश्ण वाचक जिन छोड़ के, 24, ठीक है, यानि कहने का मतलब है, देखिए क्या हु कहने का मतलब ह् 5 के बाद दोस्तो 12 हुआ यानि क्या हुआ है दोस्तो 5 के बाद 12 यानि कि यहां पे मल्ठीप्लाइ नहीं हो रहा है कि इतना हुप बारा जो दे नहीं ही नहीं है कितना है दोस्तो legal endeavor isn't किस option में दिया है तो option number पहले में दिया है तो आपका option number पहले दोस्तों क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो इस type से series आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गई होगी और ये series कैसे चली है पूरा आपको clear हो गया होगा next question देखिएगा तीसरा question और दोस्तों मैं आपको बता दू प्रशन solve करने से पहले क्या किया करिए वीडियो को pause कर दिया करिए अपने आप से भी solve करने कोसिस किया करिए अपने आप से solve करने कोसिस करेंगे तीसरा question बहुत ही important है और आपको प्रशन दोस्तों अच्छे लग रहे है तो वीडियो को अभी like कर दिजे और ज्यादा से ज्यादा आप दोस्तों share किया करिए like share करते हैं तो दोस्तों हमें motivation मिलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही हो और किसी topic में आप business रूप से कम जोड़ है तो topic का नाम यानि chapter का नाम भी comment कर देंगे तो अभी chapter में बहुत जल्द complete करा दूँगा ठीक है देखिए तीसरा question है नीचे दी गई प्रशन का सही वेन आरेक बताएं वेन diagram बनाना है किसका गोड़ा बंदर बाग देखते हैं कि संबंद कैसा है एक दूसरे के बीच यह एक दूसरे से कैसे संबंदित है बस यह चीज़ पता लगा लेंगे तो इसका answer भी आप देलेंगे ठीक है तो देखिए घोड़ा क्या होता है दोस्तों बंदर क्या होता है बाग क्या होता है देखिए और ज्यादातरी student क्या सोचते हैं देखिए बड़ा छोटा सोचने लगते हैं यानि कि घोड़ा बड़ा होता है उसके अंदर क्या कर लेंगते हैं दोस्तों बाग को कर लेते हैं उसके बाद बंदर कर लेते हैं ऐसे बेन डियाग्राम नहीं यह आपको बड़ा और बाग भी क्या होते हैं दूस्तों एक जानौर ठीक है और ये सब अलग अलग होते हैं इनमें किसी परकार का रिलेशन नहीं होता है यानि सम्बंद नहीं होता है तो एक देखिए सर्कल कैसे बनाएंगा और इसको सर्कल से प्रदसित किया जाता है तो एक घोड़ा का सर्कल हो जाएगा फिर एक बंदर का सर्कल हो जाएगा और एक बाग का सर्कल हो जाएगा यानि अलग अलग इसका सर्कल हो जाएगा तो दोस्तों इस टाइप से अलग अलग सर्कल देखिए किस ऑप्शन में दिया है तो आपका देखेंगे दोस्तों ऑप्शन नमबर बी में दिय है अलग-अलग सरकल ठीक है तो यह option number B क्या हो जागा सही हो जाएगा यानि के बीच कोई संबंद नहीं होता है यह सब अलग-अलग जानवर है तो इस टेक आप एंडाग्राम की step से बनेगा option number B की तरह तो आपका option number B दोस्तों क्या हो सही हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्ण को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे और इस टाप के भी प्रेश्ण आपके पेपर में आएगा तो आप अच्छे से solve कर लेंगे अगला question देखिएगा अगला question most important है और अगला question देखनेश पहले दोस्तों जो नए student है उनके लिए बता दू दोस्तों यह पंचम पब्लीसर की ebook है आपका अगामी सभी परिशाओ के लिए important है चाहे आप दोस्तों railway की exam देंगे या अधर आप दोस्तों कोई सा मिल किया गया है जो प्रशन आपके बार-बार परिशाओं पूसे जाते हैं जो प्रशन हमें इसा परिशाओं में repeat होते हैं दोस्तों इस ebook में आपको 10 practice set मिल जागा प्लस 10 one liner set मिल जागा one liner set कहने का मतलब है दोस्तों एक line में question दूसरे line में answer इसे गया होगा दोस्तों ज्यादा से ज्यादा question को prepare कर लेंगे दोस्तों आपके exam में एक से दो दिन का भी time रहेगा तो इस ebook को लेगे आप जरूर पढ़ लिजएगा आपके exam में काफी help मिलेगी क्योंकि दोस्तों इसमें science, general maths, current affairs के important questions को सामिल किया गया है जो questions आपके बार-बार परिशाओं में पूसे जाते हैं दोस्तों पंचम पवलिशन इसकी कीमत 150 रुपए रखी थी लेकिन मेरे कहने अब दोस्तों यह ebook आपको 25 रुपए मिल जागी इस ebook को आप ले कहा सकते हैं तो इसका link दोस्तों मैं नीचे एडिक्शन बॉक्स में दे दिया हूँ उस link के थूरू इस ebook को के बात भी कर सकते हैं दोस्तों इस ebook को मैं खुद देखा हूँ इसमें जो प्रस्म दिए गया है बहुत ही important दिए गया है जो बार बार exam में पूसे जाते हैं इसलिए दोस्तों पहले पहले इस ebook को एक बार लेकि आप जरूर पढ़ लीजेगा तो आईए दोस्तों देखत उसको solve करने के posis किया जाता जैदा time नहीं दिया जाता है ठीक है देखे इसमें time नहीं लोगेगा परशन को पड़िए गा प्रस्न कहरा है नीचे दी गई स्रिंखला में अगला संख्या क्या होगा यानि यह श्रिंखला दी गई जोस्तों और इसमें पूछ रहा है कि ख्याओं को ध्यान से देखेंगे, सिरीज कैसे आगे चल लेए, कहने का मतलब इसमें देखिए, पहले में क्या दिया है, 589654237, उसके बाद है 8965423, उसके बाद प्रश्माचक चिंग, ठीक है, ये दिया है, तो इसमें आप थोड़ा सा, अगर जो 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 आपको दिख जाएगा, ठीक है, क्या दिख जाएगा, यानि ये जो स्रिंखला है, ये जो पहला वाला संख्या है, ठीक है, अगर जो ध्यान से देखेंगे, उसके बाद दूसरे वाले में क्या हुआ है, यहाँ पर आपको 5 दिख रहा है, ये वाला 5 पहला वाला संख्या, यह चीज लिखा हुए, ठीक है, अब आगे क्या किया है, दोस्तों, आगे देखिएगा, आगे देखिए दोस्तों, 8, 9, 6 लिखा है, 5, 4, 2, 3 तक लिखा है, 7 को नहीं लिखा है, समझ रहे न, इक कर क्या रहे, यानि कि पहले वाले में क्या किया, पहला संख्या हटा दिया, द चीज देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, एक बार और समझानी कोशिस करो, पहले वाले में, दूसरे वाले में क्या किया है, दूसरे वाले में क्या कर दिया है, यानि कि यहाँ पर इतना लिख दिया, फिर इसमें क्या किया है, सेबेन को हटा दिया, यानि कि लास्ट वाले में दोस्तों क्या किया है लाश्ट वाले में देखने कोसिस करेंगे देखिए अब इसके बाद से क्या करेंगे यानि कि यह 8 को हटा दिया है 9654 यह देखिएगा 965423 लिख दिया है उसके बाद दोस्तों हम लास्ट वाले यहां प्रशनवाचे चिने यहां पर क्या होगा आपको बताना है ठीक है समझने कोशिस किजिए एक बार और समझाता हूं यहां पर 5 काट दिया है दूसरे वाले में यहां पर 5 काट के और यहां पर पूरा लिख दिया है ठीक है इसमें क्या किया है दोस्तों 7 को काट दिया है पूरा लिख दिया है फिर क्या किया है दोस्तों यहां पर दोस्तों 8 को काट के यहां पर लिख दिया है ठीक है इसमें हम क्या करेंगे दोस्तों 3 को काट देंगे जितना हो जाएगा तो इस टाइप के फ्रस ना है दोस्तों तो आप इस प्रश्ण को आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गयोंगे नेक्स्ट कोस्टन देखिएगा दोस्तों पांच वा कोस्टन कैलेंडर से है और मोस्ट इंपोर्टन कोस्टन है और एलबे एक्जाम में यह प्रश्ण पूछा जा चुका है देखिए कोस्टन क्या कह रहा है करना क्या होता है दोस्तों करना क्या चाहिए देखिए 30 जनवरी 2013 से 2 मार्च 2013 तक हम दिन निकालेंगे कितने दिन होंगे ठीक है यह चीज इनके बीच की दिन निकालेंगे तो देखिए यहां पर आप करना क्या है 30 जनवरी यानि कि जनवरी टोटल कितने दिन का होता है दो लीपीयर जो होता है दोस्तों उसमें फेबुरारी होता है 29 दिन का और लीपीयर कैसे निकालते हैं कैसे पहचानते हैं तो जो जो वर्स होता है जैसे यहां 2013 है अगर जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाएगा तो यह लीपीयर होगा इसमें दोस्तों चार से किसे दोस्तों चार से पूरा-पूरा भाग चला जाए जाज इसमें ओ क्या होता है लीपियर जैसे 2012 में पूरा-पूरा चार से भाग चला जाएगा ठीक है 2020 है 2012-2016-2020 यह क्या होगा दोस्तों यह सब लीपियर होते हैं और इसमें चार से पूरा-पूरा भाग चला जाते हैं तो इसमें फेब तो फेबरुरी में कितने दिन बच्चा दूस्तो 28 दिन अब पूछ यह रहा है दोस्तो दो मार्च को फेबरुरी के बाद आएगा मार्च, दो मार्च में 2 दिन, ठीक है अब इसको जोड़िए कितना दिन हुआ, 1, 28, 2, जोड़ेंगे, 1, 28, 29, 29, 29, 31, कितना दिन हो गया दोस्तों, 31 दिन, अब क्या करेंगे दोस्तों, इसके बीच का दिन कितना आ गया, 31 दिन आ गया, हम 31 को क्या करेंगे दोस्तों, 7 से भाग करेंगे, 7 से क्यों भाग करते हैं, सपता हमें 7 दिन होते हैं, प्रते एक सपता के बाद वही दिन repeat करने लगता है इसलिए दोस्तों क्या करते हैं साथ से भाग करेंगे 31 को दोस्तों साथ से भाग करेंगे तो क्या होगा साथ चोग 28 हो जाएगा और हापे सेस फल में क्या बचेगा सेस क्या बचेगा 31 में 28 गटाएंगे तो क्या हो जाएगा तीन बचेगा ये जो तीन दीन बचाना, इसी को क्या करेंगे, गुरु वार में जोड़ देंगे, गुरु वार यानि कि विरस्पति वार में तीन दीन जोड़ेंगे, एक दीन जोड़ेंगे तो क्या होगा दोस्तो, सुक्र वार, दो दीन जोड़ेंगे सनी वार, तीसरा दीन जोड़ेंग तो आप solve कर लेंगे, ज्यादा कुछ नहीं किया जाता है, बस इनके बीच का दिन देखा जाता है, टोटल कितने दिन है, जैसे इसमें एक दिन बचा है, जनुरी में, फेबरोरी में 28 दिन बचा, देखिए, बिना पेन भाय भी solve कर सकते हैं, देखिए, क्या बचा दोस्तो, ज 31 को दोस्तो क्या करेंगे, 7 से भाग करेंगे, किसे भाग करेंगे दोस्तो, 31 को 7 से भाग करेंगे, तो 7 क्या हो जाएगा, दोस्तो 28 हो जाएगा, और यहाँ पर 6 में क्या बचेगा, तीन दिन, जो 6 में दोस्तो बचता है, वही हम इसमें जोड़ देते हैं, गुरु वार मे ठीक है अगर जो जीरो बचेगा तो गुरुवार ही होगा और इसमें एक दिन बचा दो दिन बचा तीन दिन बचा जितना दिन बचता है उसको हम गुरुवार यानिकि जो दिन दिया रहते हैं उसमें हम जोड़ लेते हैं तीन दिन चोड़ेंगे रभीवार इसका राइट अ तो दोस्तो आपके लिए एक चैनल पयाँ जिसका लिंक नीचे दिप्षोन बोक्त में दे दिया हूँ दोस्तो मैं मैंवल पर यृदि प्रोबलम होर्भका में दे दिया हूँ